जाए श्री गृष्णा मैं मिनोच ओद्रिया आपका वी के सिमेल अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करप्या सब्सक्राइब कर लिजिए और पास में जो घंटी का निशाना उसको भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो अप्लोड हो उनका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए तो आज हम कलास 10 का जो टोपिक पढ़ेंगे क्यू फ्लोविंग नम्मर तो क्यू फॉलवल्विंग नमबर यानि संक्या का गन करना है तो यहां पर मेतल का नाम नहीं दियावाए है तो मेतल अभी का दुस ले बताया उसमें एक ही मेतल करना है तो निखिलम भी दी से यह आपको संक्या का घंद करना है तो यहां पर यह निखिलम से जैसे आप गुणा करते थे तीन संक्याओं का 8th class में, 9th class में, 10th में भी था पहले के सलेबस में जैसे आप संक्या लेते थे 101, इंटू में 102, इंटू में 103 तो यहां इन तिनों संक्याओं का जब आप गुणा करते थे तो इन तिनों में विचलन वो अलग-अलग होता था जैसे इसमें प्लस 1 है, इसमें प्लस 2 है, इसमें प्लस 3 है लेकिन इन तिनो को अगर आप सेम लिख दो, 101 1x101, 101 то ये 101 का qब हो गया है, 101 का गन हो गया है, तो इन तिनो में जो विचलन है वो प्लस का, एक यह, यह, तो यहां पर तिनो विचलन सेम मोने के कार्ण, ये formula creator हो गया है, यहाँ पर Q के दो फॉर्मूले एक तो बेस से है और एक है सब बेस से यहां पर जो संख्या 10, 100 या अजार के पास के नहीं है तो वहाँ पर आपको सब बेस उपधारे लेना पड़ेगा जैसे 203 आ गया, 501 आ गया, 25 आ गया, 35 आ गया तो इसका अगर आप गन करते हो तो आपको वहाँ पे उपादार लेना पड़ेगा क्योंग यह संक्या डायरेक्टली आदार के पास की नहीं है तो cube के यहाँ पे formula है कि एक तो base से है और एक है sub-base से cube के यहाँ पे formula है एक तो base से और एक है sub-base से तो बेस से जो formula है वो है number plus 2 into division, oblique 3 into division square, oblique division का cube. यानि संक्या plus 2 into viceland, 3 into viceland square, और viceland का cube. वो जो subbase से formula है, वो है subbase digit का square, यानि जब subbase आएगा तो निखिलम से square करते हैं, वहाँ पर भी subbase से question होता है, तो वहाँ भी subbase से multiply करना पड़ता है, तो यहाँ sub-base से 2 गया multiply करना होगा तीसरे वाले में कोलम में multiply ने करना होगा sub-base digit का square बाकी यह formula number plus division यह सेम है फिर 3 into division square यह सेम है इसका multiply sub-base digit से हो रहा है only square से नहीं हो रहा है और last वाले कोलम में जो division था वो division का cube यह last वाले में कोई change नहीं है बस इन दोनों में यहाँ sub-base digit का square से multiply होगा और middle वाले में sub-base digit से होगा यानि उपादार अंक है उसका square ब्रेक्ट में संख्या plus 2 into which land और उपादार अंक 3 गुणा विचलन square और विचलन का cube तो यह इनके formulas है तो अगर आप जब इस संख्या का गन करते हो अगर यह formula आपको याद नहीं है तो आप निखिलम से जैसे तिन संख्या का गुणा करते थे तो उससे आप formula यह बना भी सकते हो अगर भूल गए हो कहीं पर और अगर आपने exam में formula गड़त कर दिये तो आगे पूरा क्यूशन नहीं गड़त हो जाएगा क्योंगे यह वो है 15 का क्यूब करना है यह पंदरा का आपको गन करना है तो यह जो नंबर है यह जब आप 10 यह thousand लेते हो तो उनके close है यह वो चेक करते हैं तो यहाँ पर अपने को सब बेस नहीं लेना पड़ेगा Only बेस से ही question हो जाएगा यानि यह base वड़ा formula यहाँ पर apply कर सकते हो तो यहाँ पर आपन base लेंगे base है वो 10 base 10 है और यहाँ पर जो division है अब यह 10 से greater than 15 greater than 5 है तो यह plus का 5 है वो division होगे है विचलिन होगे है तो आदार यहाँ पर 10 है और विचलन है वो 5 है plus का plus का 05 नहीं लिखा है क्योंकि यहाँ पर base है वो 10 अगर एंडरेट होता तो आप plus का 05 लिख सकते थे अब अपने को 15 का cube करना है base वाड़ा formula apply करना पड़ेगा यह formula आप यहाँ पर लिखोगे और इस formula को लिखने के बाद इसमें जो जो value वो put कर दोगे तो जब आप 15 का cube करोगे तो यह formula जो उपर लिखावा यह आपको हर question में लिखना होगा मैं आप पर डिरेक्टिव उपर formula लिखावा इसमें value put कर रहा हूँ तो number plus 2 into division है number कितना है 15 है तो 15 plus 2 मुका multiplied division division कितना है 5 plus का यह इसे होगा फिर oblique 3 into division square यह दिवेशन 5 है तो 5 का square और oblique 5 का cube अब इसको open solve कर लेंगे तो यह 2 into 5 10 हो गया 10 और 15 आप 8 करते हो तो यह हो गया 25 और 5 का square 25 का 3 से multiply करते हो 75 और 5 का cube होता है 125 यह 5 का cube है तो 5 को 3 times multiply करना है अब यहाँ पे जैसे आपने निखिलम से square किया था उसी तरह से base 10 है तो 10 base है तो आपको एक digit निचे उतारना है इसके लावाद जो भी है वो आपको आगे next वाड़े को carry transfer कर देना है तो यहाँ पे unit digit 1 की निचे आएगा 5 बाकि जो यह 12 होगा यह 12 आगे carry के रूम में आप forward कर दीजिए तो यह 12 को आगे आप carry के रूम में forward कर दोगे तो यह 75 में 8 हो जाएगा तो 75 में 8 करेंगा तो यह 5 और 2 7 हो गया और 7 और बन हो गया 8, 87 हो गया अब अपने को एक डिजिट निचे उतारना है यह 7 उदर जाएगा निचे और 8 आप आगे carry के रूम में transfer हो जाएगा तो 25 में 8 करेंग दो जाएगा 33 तो यह आजाएगा 33 लास्ट वाली कोलम में एकजाम में आप इसको जब लिखोगे तो इसको किस तरह से लिखना है यहां पर 12 है वो carry के रूम में गया था और यहां पर 7 है वो carry यह वाला digit इदर वाला यह जो unit है यह तो अपने को तारना है बाकि इसके साथ जो भी add होगा वो आगे carry के रूम में जाएगा तो एकजाम में आप इस तरह से लिख सकते हो यह 5 को तो थोड़ा बड़ा लिख दीजिएगा उसके बाद जो 12 है उसको छोटा जो किया के carry के रूम में जाएगा फिर यह 5 है इसको करेटर देन और 7 के साथ जो भी add होगा इदर से आ करके वो इसमें carry add हो जाएगा लास्ट बड़ा है उसमें कोई change नहीं कर रहा है जिससे examiner को लगेगा भी यह जो यहां पर एक digit उतारना है यहां पर भी एक digit उतारना है बाकी जो भी digit होगा उसको आप small लिख दीजिएगा और जो अगर एंडरेट बेस होता तो आप दो digit है वो बड़े लिखते है और यह को छोटा लिखते तो इस तरह से कर सकते हो अगर आप exam ऐसा करते तो भी गल्थ नहीं है पर as a pattern यह सही माना दाता है तो यह question number 8 था 15 का क्यूब करना था जिस cancer रहा है 3375 आगे 91 का क्यूब करना है तो 91 को आप sub base से भी कर सकते हो sub base में थोड़ा सा calculation इसका बढ़ाएगा और आप इसको base से भी कर सकते हो क्योंकि यह number है वो 100 के close number है तो इसको अपन base से कैसे करेंगे कि base यहाँ पर 91 है तो base अपन लेंगे यहाँ पर 100 अब base से यह number less देना है तो यहाँ पर duration जो आएगा जो which land आएगा वो minus का आएगा minus का कितना हैगा कितना कम हैसोसी यह no कम है तो यह minus का जाएगा 9 तो इसका minus 9 लिखो यह minus का 0,9 भी लिख सकते हो तो यह इसका आगया है वी चलन अब जो यह formula है यह formula आप हर question में लिखोगे तो यहाँ पर यह formula लिखावा है इससे हमें अपन value put कर देंगे तो जब 91 का आप cube करते हो तो यहाँ पर जो number कौन सा है 91 है तो इसमें अपन लिखेंगे कि number 91 plus 2 into division तो division कितना है minus का 9 लिखो जाएग 0,9 लिखो फिर oblique 3 into में division का square तो minus 9 का square हो गया और last में division का cube है तो division 9 है minus का तो minus 9 का cube हो गया अब यहाँ पर इनका जो square cube है वो आप कर दीजिए तो यह 9 का 2 से multiply करेंगे तो यह minus का आईगा क्योंकि यह plus minus का multiply minus होता है तो minus का कितना होगा 18 होगा और यह side है 91 तो 91 में से 18 अब subtract होगा अब minus का है number लेकिन उपर square है इवन number में power है तो यह positive होगा 9 का square हो 81 हो जाएगा तो 3 का multiply हो गया 81 से और 9 का cube है तो 9 का cube 729 होता है यह 9 को आप 3 times multiply करो 9 into 9 into 9 तो यहाँ पर जो cube कर रहे है पर power है वो odd number में है विशन संख्या में जब गात हो तो answer है वो negative संख्या है तो उसका negative आएगा तो यह minus का हो गया 729 अब इनका multiply subtract कर देंगे तो 91 में से 18 आप subtract करते हो तो 73 और 81 का 3 से करेंगे तो 3 का 1 से करेंगे तो 3, 3 का 8 से करेंगे तो 24 और यह minus का 729 अब अगर कोई भी कोलम में negative संख्या आ जाए तब आपको क्या करना है को उसके पास वाड़े से आपको carry लेना है अगर इसमें negative आ जाता तो यह carry देता है इसको last वाड़े में negative नहीं आएगा इन दोनों में negative आ सकता है तो यहाँ पर यह last वाड़ा negative है तो इसको positive करने के लिए क्या करेंगे कि इसका जो प्रोसिय यह इसको carry देगा तो यहाँ पर यह 729 है तो अगर आप इसे 1 carry लेते हो तो 1 है वो base के जितना जाएगा यहाँ 100 मन के जाएगा अपने को तो यहाँ 729 से greater देन नमर चाहिए क्योंकि तब ही तो यहाँ पर positive मनेगा तो 729 से जो 100 का multiple है वो क्या होगा 800 होगा 800 होगा तो आपको 800 इधर लेके जाना पड़ेगा तब ही यह इसमें से subtract होगे positive आएगा तो 800 आपको इस side लेके जाना है तो यहाँ से कितना minus करना पड़ेगा आपको 8 minus करना पड़ेगा अगर आपने 8 minus कर दिया है तो यह side जाकर के कितना बन जाएगा 8 है 100 बन गया है तो यहाँ पर आप लिख दीजी 73 और 243 में से 8 आप subtract करते हो तो 235 हो गया है और 800 में से 729 सब्ट्रेक्ट करोगे तो यह कितना जाएगा 71 आ गया है अब यह 3 के 3 कोलम में अपने पास positive नमर आ गये हैं तो अब base को देख करके आपको निचे digit उतारने base अपने पास कितना है 100 है तो 2-2 digit आपको निचे उतारने 3 कोलम में 2 है यह 71 तो यह 71 का 70 बना जाएगा इसमें 3 digit है तो 2 digit 35 आईए 73 में 28 होगा तो 70 हो गया 5 तो यह इस cancer हो गया 91 का cube का अब next है वो question number 10 करेंगा तो question number 10 में अपने वो 32 का cube करना है 32 है वो 10, 100 यह 1000 का close number नहीं है यह 10 का multiple है 30 उसके close number है तो यहाँ पर आपको सब base से लेना पड़ेगा तो यहाँ 32 के according अपने base तो ले लेंगे अदार जो है वो तो ले लेंगे 10 और sub base उपादार उपादार कितना होगा कि यह 30 का close number है तो उपादार हो गया 30 और sub base digit उपादार अंक उपादार अंक जो होगा वो 30 को आप 10 से डिवाइड कर दीजी या 10 को आपने किसे multiply किया कि 30 है तो उपादार अंक हो गया है वो 3 हो गया है और यहाँ पे जो डिवेशन है जो विचलन है वो आपे sub base से comparison करोगे जो number था तो 30 का comparison 32 से तो कितना है यह 2 greater than है तो यह plus काईगा यहाँ पे डिवेशन अगर 28 होता तो यह minus का आता तो यहाँ plus का 2 है यह डिवेशन है तो अब इसका जो formula है sub base बड़ा वो sub base बड़ा है formula sub base digit का square number plus 2 into division oblique sub base digit 3 into division square oblique division का cube यह formula इसका उपादार अंक का square break में संख्या plus 2 into which land oblique उपादार अंक 3 into which land square और last में विचलन का cube यह last वाले में किसी भी उपादार अंक से या उसके square से गुणा नहीं होता है तो यहाँ प्रपन जो भी value वोपिट कर देंगे तो 32 का जब आप cube कर रहे हो तो 32 के cube में सबसे पहले आपन उपादार अंक लिखना है यहाँ पे तो सबबेस डिजिट सबबेस डिजिट कितना था 3 था तो यह 3 का square आएगा यह होगे उपादार अंक का square फिर नंबर नंबर कितना है 32 प्लस डिवेशन का multiply किसे होगा 2 से तो 2 into में डिवेशन कितना है प्लस का है यह 2 फिर उपादार अंक कितना है 3 और इसका multiply किसे होगा 3 into में डिवेशन का square यानि 3 into में डिवेशन कितना है 2 है तो यह 2 का square हो गया और last वाड़े कोलम में डिवेशन का cube यानि 2 का cube हो गया है अब यहाँ पर इनका square बगएर करके इनको आप multiply कर दीजिए तो 3 का square हो जाएगा 9 यह हो गया 9 अब आप इसको अगर direct sum करो या लाइन और एक्स ट्राएगे नहीं तो फिर तो आप यहाँ पर direct sum कर सकते हो 2 into 2 4 हो गया 4 का sum upon 32 के साथ करेंगे तो यह आगे 36 और last वाड़े के middle वाड़े में यहाँ पर 2 का square यह 4 4 का 3 से करेंगे तो यह हो गया 12 12 का 3 से करेंगे तो 36 तो यह आजाएगा middle वाड़े में 36 अब लास्ट वाड़े में 2 का cube है तो यह 8 कई बच्चे में इस्टेक करते हैं 2 का क्यूब करते हैं तो 2 को 3 से multiply करते हैं तो 6 लिख देते हैं तो 2 का जो क्यूब उसका मतलब क्या है कि 2 को 3 times multiply किया गए 2 multiply 2 multiply 2 तो answer आएगा 8 अब यहाँ पे 9 का 36 से अपने multiply कर लेंगे तो 9 का 36 से करेंगे तो यह आजाएगा 324 और middle वाड़े में 36 और यह 8 अब बेस अपने पास 10 है तो 10 बेस है तो इसके according अपने को एक एक डिजिट इनीज उतारना है तो यहाँ पर अपने एक डिजिट लास्ट वाड़े में तो यह किये यह 8 तो 8 का 8 आजाएगा मिडल वाड़े में 2 है तो इसका यूनिट इजिट है यह तो आप एक डिज उतार लोगे और केरी के रूम में आगे जाएगा वो 3 जाएगा तो 324 में 3 एड करेंगे तो यह आगया 327 तो यह 32768 इसका आंसर हो गया है 32 का गन का अब आगे यह लास्ट इसका क्यूब का क्यूशन है वो 208 का क्यूब करना है दो सवाट का अगन करेंगे तो यह 208 है वो 100 का मुल्टिपल है यानि यहाँ पे आपको सबश लेना पड़े गा क्योंकि यह नम्मर बेश का क्लोज नहीं है अगर यह 108 होता तो यह बेश के क्लो यह 200 का close हो गया है तो यह base हो गया 200 और sub-base digit है उपदार अंक जो है वो 100 से आप इसको divide करते हो तो यह जाएगा 2 और division है वो आप sub-base से करोगे comparison तो यह greater than है 200 से यह तो यह sub-base से आप comparison करोगे तो प्लस का कितना आ गया 8 आ गया है अब इसका formula है वो sub-base वाड़ा लगेगा तो sub-base वाड़ा इसका formula लिखावा है तो इसमें पन value put कर देंगे तो यह 208 का cube करेंगे तो अपने पास sub-base digit का square लिखना यहाँ पे तो sub-base digit कितना है 2 तो यह 2 का square आ गया अब रेक्ट में नंबर नंबर है 208 प्लस 2 इंटू कितना है प्लस का 8 है तो यह 2 इंटू डिवेशन हो गया है फिर oblique sub-base digit यानि 2 इंटू में 3 इंटू डिवेशन square तो 3 इंटू डिवेशन है वो 8 है तो यह 8 का square उर लास्ट में division का cube है यानि 8 का cube आ गया है अब इसका जो आपन square करेंगे तो 2 का square हो की है यह 4 हो गया है 8 का 2 से multiply करें 16 और 208 में अपन 16 है, 8 करेंगे, 8 एड करेंगे, तो आजाएगा 224, ये 8 का square होगा, 8 का square होता है 64, तो 64 का multiply की से होगा, 2 into 3, 6 से करेंगे अपन, तो 6 का multiply करेंगे 64 से, और 8 का cube होता है 512, तो ये इसका cube होगा, अब आप इसका 4 से multiply करते हो, तो 4 का 4 से multiply करोगे, तो ये 16 होगा, 4 दूनी 8 और 9 और 4 दूनी 8, और 6 का 64 से करोगे, तो 6 का 4 से करोगे, तो ये होगा, 24, 6 का 6 से करोगे, तो 36 और 2 हो जाएगा, 38, और last में ये 512, अब यहाँ पे जो केरी है, वो कौन सी ट्रांसफर करनी है अपने को, कि बेस हेंड़र्ड है, तो दो डिजित आपको नीचे उतारने हैं, उसके लावा जो भी होगा, एक्स्ट्रा, तीसरा डिजित भी आपको केरी आपको बेजने हैं, तो यहाँ पर अपने 12 है, क्योंकि दो दो डिजित तो आपको उतारने हैं और उसके लावा जो भी एक्स्टर होगा वा आगे केरी करूम में जाएगा तो ट्वेल है वो एज़ डिजित नीचे उतार लिया उसके बाद जो 5 वा आगे केरी करूम में ट्रांसफर कर दिया तो 384 में 58 करें तो 389 हो गया है अब आपको दो डिजित नीचे उतारने हैं क्योंकि बेस आपके पास 100 है और तीसरा डिजित जो 3 है वो आगे केरी के रूम में आपने सेंड कर दिया तो 3 इसमें 8 होगा तो 899 आ गया है तो लास्ट वाले में ये 899 का 899 लिख देंगे तो ये इसका अंसर आ गया है 208 का घन होगे